ओम स्री गणेशान में, घर में सिविलिंग पूजन बीधी देखिए, कैसे आप सिविलिंग से 2400 घंटा आशिरवाद प्राप करेंगे, यह है नर्मेदेश और सिविलिंग, नर्मेदेश और कहार एक कंकर सिव संकर है, यह नर्मेदेश और सिविलिंग, all world मेरा जाता है, मेर से हूं, 10 महाविधा का तंत्र सांस्त्री, किस्मत नाम का कोई चीज नहीं होता, ऐसा कटूरी ले लिजीगा, और एक बेल पत्ता, बेल पत्ता, यह तो तिर्शूर रह गया, यह आपने नर्मेदेश और का हर एक कंकर सिव संकर रख दिया, ठीक है, थोड़ा सर्सोते लगा दिजीगा, और हात ने, पिली सर्सो, येलो मास्टेर, और ये भिमसेनी करपूर का गोटा, हल्दी, पिडी हल्दी, और जो धूप आता है, धूप हमने दिखाया था पहले, यह धूप, सब को एक छोटे-छोटे डबा में भरकर रख लीजिगा, एक साथ नहीं मिलेगा, छोटे-छोटे, और साथ दिन में एक बार, अपने हातों से थोड़ा-थोड़ा उठाके इसको डालेगा, ओम नमस्षिवा, ओम नमस्षिवा, ओम नमस्षिवा, ओम नमस्षिवा, ओम नमस्षिवा, ओम नमस्षिवा, यहाँ थोड़ा सर्सोते लगा दिजिगा, और समी पत्ता मिले तो थोड़ा दिजिगा, और दू जागा और करपूर इसको फूल कर दिजेगा ये पात्रा जो है थोड़ा बड़ा ले आईएगा इसको फूल कर दिजेगा फूल कर दिजेगा और अगले दिन चोबिस घंटा के बाद यह सब पात्रा का सामगर निकाल के कटोरी में अलक्स रख लिजेगा और घर में उसी को धूनी दिजेगा आप तो हमारे तेतिस कोटी तेतिस प्रकार देवी देविता जो है ये वायुतत्त्व है ये अगनी मुखी है ये आपके घर में चले आएंग तो यह नर्मेजशवर का हरे कंकर सिफशंकर है All World भेजता हूँ मैं कुछ सिविलिंग कुछ विशेश व्यक्तियों के लिए यह नर्मेजशवर सिविलिंग धनकुवेर मंदर के अंदर धनकुवेर जी का मंत्र प्रयोक करके फिर कई लोगों तक भी भेजता हूँ आप कही से भी नर्मेदसर सिविलिंग ले आईए इसका कोई पूजन उगरा जरूत नहीं है दूसरे दिन जो आप ये निकालेंगे उसको यही सिविलिंग में ही धुनी दे देना है जला के धुआ होना चाहिए धुआ ऐसा ने कि सब जल जाया हाल दिका और घर के चारोतरब दे दिज जैसा आपका मर्जी तो आप कहें से भी नर्मेदसर सिविलिंग ले आके कर सकते हैं या मेरे सगर लेना चाहिए तो यह नर्मेदसर सिविलिंग या अपने आप में प्राण प्रतिष्टा है इसे कोई प्राण प्रतिष्टा ज़बरत नहीं है और जिसको धनकुवेर मंत्र और सिविलिंग चाहिए, तो धनकुवेर मंदिर में पूजन होने के बाद ही यह भीजवा दूँगा, और वेल्ड के जितने भी है मा, बहन, बेटी, आप किसी के चंगूल में मत पसें, आज कई व्यक्ति नकली वीडियो बनाते हैं और अपने आपको तांतरिक बोलते हैं, मह से लड़कों से साधी करवा देंगे और लूट रहे हैं उनसे बचें, पहले से आपके घर में कोई भी सिविलिंग है, वह सिविलिंग तक धनकुवेर जी का मंतर अगर पहुंचाना हो, तो वह सिविलिंग का फोटू मेरे वार्टसप में दे दिजेगा, तो ओडिसा राज वर्ल्ड के अंदर कहीं भी आपका सिविलिंग हो, सिविलिंग के अंदर धनकुवेर का मंतर प्रवेश होगा, ये चमतकारी है, नमबर दो आपके परिवार को लाखो वर्सों तक के लिए सुरक्षित रखने के लिए, सिविलिग के हाथ में एक है ब्रह्मास्त्र बिद्या जो के अचुक बिद्या तिर्शुल से ओखेल होता है तिर्शुल से तो मेरा तिनसो पैसर दिन तिर्शुल से ब्रह्मास्त्र बिद्या छोड़ा जाता है एक बार जिस परिवार के नाम से ब्रह्मास्त्र बिद्या छोड़ दिया जाता है और देवी देवता को देद दिया जाता तो लाखो वर्सों तक वह परिवार सुरक्षित रहता है। भूत, प्रेत, राखे से सक्तियों से सुरक्षित रहता है। बंधन धिरे-धिरे हलका होते जाता है। हर रोज घर में धुनी दीजे और मा, बैन, बेटी, भाई, रुद्र आखे का कुछ भी धारन कीजिए और अपने मस्तक पे हर रोज ग्रहा के साथ कनेक्ट है ये दूबघास और बेलपत्ता को पाउडर करके भिमसिन करपूर के साथ मस्तक पे लेपन कीजिए और नहाने के जल में जल देवता हैं ये हल्दी का पाउडर डालें और ये पिली सर हाथ में लिजिएगा जिसको जो मंत्र आता हो मंत्र उचारण के पानी में डालके नहीएगा और भाई बैन मा बेटी महिला हैं हल्दी का पाऊडर बहुत रगड़र के आप अपने सरीर में आएं और कहीं हल्दी का साबुन भी मिलता हो तो हल्दी का साबुन यूज हाल्दी यह जो ब्रहस्पतिक रहा है विधी का विधान बदल देगा यह सीविली तो यह मेरा ओल वर्ल जाता रहता है मुझे कॉल मत किजेगा only whatsapp chatting और जिसको मेरे माध्यम से यह तिर्सुल यह तो छोटा तिर्सुल है चार साड़े चार खुट का अभी हमने मंगाया था विडियो भी छोड़ा था वह तिर्सुल एक तिर्सुल पूजन करवा दूगा ब्रह्मास्त्र विध्या और अनेक मंदिरों में मेरा तिर्सुल देने का कारिक्रम है दिली के एक मंदिर में दे दूगा जहांके अखंड धूणी जल रहा है पचास वर्सों से वह धूणी अगनी में आपके नाम का तिर्सुल गड़ जाएगा तो धूणी में जितने भी मंत्र छोड़े जाते हैं वह मंत्र तिर्सुल के माध्यम से आपके घर तक पहुँचेगा तो किसी के जालम न पड़े और जनम कुणली गणित 100% फेले किसी को न दिखाएगा आप किराय के मकान में रहते हैं आपका खुद का मकान बन जाएगा जीरज रखना पड़ेगा नो महना में मंत्र शिद होते हैं किसी भी प्रकार का उपवास ब्रत ना करें उपवास ब्र बिजवा दूँगा दूब जिसको चाहिए दूब बिजवा दूँगा पाउडर आप कर लिजेगा सुखा के बेलपता बिजवा दूँगा और धिमसे निकरपूर यह दो किलो का पाकेट आता है दो-दो किलो का पाकेट बिजवा दूँगा आपको क्या सब मिला के जो है आम बहुत चाहिए, हमेश अऊद्धे से रखे गा द्धान में बहुत चाहिए. तो यह सब सामगरी मिला के, ओम, कुवेर देवानम है, ओम नमस्षिवा, ओम कुवेर देवानम है, ओम नमस्षिवा, ओम कुवेर देवानम है, ओम नमस्षिवा, ओम कुवेर देवानम है, ओम नमस्षिवा, ऐसा कीजिएगा, इसका कोई पूजने, दो साल का बच्चा भी कर तो जिसको जो जो भी सामगरी चाहिए, कितना सेट चाहिए, आपको नर्मितर सर्श की बिलिक, बहुत ही बढ़िया साइच का है, बिजवादी दिया जाएगा, कॉल मुझे मत कीजिएगा, क्योंकि मैं ज्यादा व्यस्त रहता हूं, और एभरी डे हर रोज मेरे रुद्राव से करवाएं, आपका जैसा भी जनम कुल्ली में दुष्ट ग्रह दो सनिवारन होंगे, तिर्सुल बिद्या करवा दूँगा, और लेमन का एक बिद्या होता है, लेमन, जो कि महामृतुन्य अनुष्ठान होता है, लेमन बिद्या से, आप किसी से भी महामृतुन्य जाप न दिखाएं, महिला है, बेटियों को, और वर्ल के अंदर, यह तांत्रिक, मांत्रिक, सांत्रिक अपने जाल में फसा रहे हैं, अब बहुत पैसा लूट रहे हैं, यह मुझे मालूम है, आपका जॉब नहीं लग रहा है, नोकली नहीं, बिभा नहीं हो रहा है, साधी के अनेक वर्सवाद जिनका संतान नहीं हो रहा, उन्हें संतान होगा, और मैंने अनेक व्यक्तियों को मंत्र दिया था, नो महने में उनका मंत्र सिध्ध हुआ, लेकिन स्टेप बाई स्टेप, जैसा भी मंत्र आप, मंत्र तो अपने आप में सिध्ध है, उसको प्रोसीजर में डाल करना है, मंत्र के साथ उपवास ब्रत का कोई कनेक्ट नहीं है, उपवास ब्रत जो भी करवाते हैं उनसे दूर रहें, और जितने प्रवचन देने वाले हैं, उनसे दूर रहें, मेरा आठ तरिक से एक संगठन मैं बना रहूं, जैसे आपने अनेक पंथ देखा है, तो मैंन मैंने नाम दिया है, मेरा पंथ, मेरा पंथ का क्या पहचान, एक गुरु और एक निसान, मेरा पंथ का क्या पहचान, एक गुरु और एक निसान, अपने अनेक पंथ देखा है, तो मैंने आठ तरिक सिवरात्री के दिन में नाम रखा है, मेरा पंथ, मेरा पंथ का क्या चान एक गुरू और एक निशान, वाइल के अंदर आप तहीं भी रहें मंत्र सिद्ध आप नो मेहना में कर सकते हो, थो अखंड दिपक, थो तिर्शुल विद्या, थो शिविलिंग के माध्यम से, आपको जो भी जैसा भी मंत्र है, चाहे दुर्गा सप्तसती, हनुमान मंत्र दुर्गा मंत्र, दस महाविद्या, कमडा देवी, मात्यंकी, महाकालिका देव, धन कुवेर मंत्र तो बहुत ही आसान है, विदिका विद्धान बदल दे धन कुवेर, आपके घर में सिविलिंग है, हमेशा ये सिष्णम से कीजिए, धुनी लगाईए, डालते ही अभी मंत तो गा, ओम कुवेर देवाय नमा, ओम कुवेर देवाय नमा, ओम कुवेर देवाय नमा, नमर एक, नमर दो, रेड पेन लिजिगा लाल पेन, और कौपी लिजिए कौपी में, स्वास्तिक, रेड, ओम कुवेर देवाय नमा, फिर स्वास्तिक, फिर ओम कुवेर देवाय नम कीजिए आपके सरीर में कुवेर जी बास कर जाएंगे कुवेर जी सिविलिंग के अधिन में कंट्रोल हैं दुरुगा सब्तों सती सिविलिंग के अधिन में कंट्रोल हैं तो महिलाएं आपको धर्म के नाम से धोका दिया जा रहा है मानोव के जीवन का जितना भी ग्रह अनख वहत्रपूरप जनम का दोस रहता मस्तक पर रहता मस्तक पर यह तूप और बेलपत्ता को पाउडर करके रख रख लिजये करपूर मिला कर हर रोज मस्तक पर लेपन किजे और हल्दी को बुराश्पतिक रहा भखवान विष्णू का आगया हल्दी सरीज में अच्छे से लेप नहीं करता है मैं बता दूंगा यह बिमारी क्यों हुआ है और एक ज्याम दी जगा और वर्ड के वासी वर्ड के अंदर जितने भी ग्राम देवता हैं यह हमारे हिंदू सनात्र धर्म के नहीं है यह 50,000 वर्ड से स्थापना हुआ है और यह 99% राखे से सक्तिया है और यह मानुव को खा जाते हैं माग गर्व में बच्चा को खा जाते हैं तो हर माँ बहन महला इन ग्राम दी इपीट देवताओं से बच्चे दुरुगा सप्तर स मंत्र कोई भी सिद्ध करना हो या वेद माता गायतरी मंत्र तो बहुत आसान है सिद्ध करना थ्रो सिविलिंग वर्ड के अंदर जितने गायतरी परिवार हैं जैन मंत्र आपको कोई भी सिद्ध करना हो जैनी हो भाई तो माँ पदमावत्ति का पहले अपने गाउं में मंद मंदिर बनाएं कि जयन धर्म के सा संदेवी माँ पदमावति है अज पदमावति के मंदिर में यग्य चलता रहे तभी जयन मंत्र भी सिद्ध होंगे थ्रोष सिविलिंग आप हिंदू, मुसलिम, सीख, इसाइक, ख्रिष्टान, बोधिक कोई भी धर्म के हो मेरे वार्शाप से चार्टिंग कीजे फ्री आप कोस्ट बतला दूँगा बतलाने का मैं कोई चार्ज नहीं लेता और अखंड दिप्यक पूजन मेरे बारो महना चलते रहते हैं कुवेर, गणेश मंदिर, कुवेर मंदिर और पंच मुकी वेजमात अगाइत्र, पंच मुकी शिवाल, अपसुपतिनाथ, ओडिसार, आजे जिला, कानल सार केशिंगा, कुडलू पड़ा के अंदर है अग्रो हम आधाम वहां अभी आड़ तारिक से एक पूजन हमने स्टार्ट किया है, बारा छोटे छोटे दीप, हर रोज वहां पूजन होंगे, हर रोज एक परिवार के ले बारा दीपक, बारा जोतिर लिंग से कनक्ट होगा, और अगरवत्ती अढ़ाई फूट का वहां लगा देंगे, और सिविलिंग में 100 ग्राम, हर रोज 100 ग्राम करपूर चड़ा देंगे, 100 ग्राम, आप वर्ल्ड के अंदर कहीं पर रहें, वहां एक दिन का जो अनुष्ठान पूजन का होता है, 12 रुप्या, 1200 रुपी से खर्च होगा, 100 ग्राम करपूर आपके नाम से हर रोज सिविलिंग मे दिया जाएगा, 12 दिपक जलाए जाएगा, और बहुत सामगरी हुआ, चड़ाया जाएगा, तो वह कारेक्रप में जो भी सामिल होना हो, हर रोज एक परिवार के लिए ही किया जाएगा, 12 जोती, मन दिपक जलाए जाएगा, 12, 1200 रुप्या, जो भी उसमें भी 1200 रुप्या, हर रोज 4 अगरवती, 3-4 घंटा हुआ जलेंगे, हर रोज एक परिवार के लिए ही करूँगा, 12, 100 रुप्या, आप मेरे वाट्षप में अपने All Family Members का नाम दे देजेगा, और Town, City, Village नंबर देजेगा, 12 दिपक, 12 जोती लिंग को कनेक्ट होंगे, और धन, कुवे, देवता गणेस, पंच मुखे, सिवाल, और वेद माता गायत्रे आपको आश्रुवा देंगे, मैं कॉल रिशीव नहीं करता, और सभी मंत्र सीद होते हैं, पीले सर्सों से, कई लोग जो माला आप जाप करते हो, गो मुखी पकड़के, तो गो मुखी जो कपड़े का होता है, उसके अंदर ये भरना जरूरी है, अगर आपने ये हैं नहीं भरा, तो आपका मंत्र कभी भी सिद्ध नहीं होगा, और मंत्र जाप करने के बाद ये जो पीले सर्सों जितना भी है, सिवलिंग में डाल दिजीगा, और दूसरे दिन धुनी दिजीगा, तभी मंत्र जो है सिद्ध अभी जो है, only all wealth से 108 व्यक्तियों को ही मेरे साथ जोड़ूंगा, और वहा 108 व्यक्ति देखते देखते 9 महना में कहां से कहां पहुंच जाएंगे, ये मेरा guarantee है, मंत्र दिख्या लेना हो किसी को भी, कोई भी मंत्र का दिख्या ले सकते हैं, ट्रेनिंग जिनको लेना हो मंत् दिख्या लेना हो, free of cost, कोई भी कभी एक रुप्या भी आपसे में पैसा अपने लिए नहीं लूँगा, जो अनुष्ठान होगा, आपको सामिल होना हो, आपको कोई परेसान कर रहा है, कोई तंत्र से बंधन कर दिया, आपके पत्नी को कोई तंत्र प्रयोक कर दिया, आपक इतने तांत्रिक मांत्रिक होते हैं, हम खोल देंगे, हम बसिकरन कर देंगे, हम ठिक कर देंगे, यह सब लुटेरे के सरदार हैं, इन सब से बचे, यह वीडियो को कम से कम तिन लोगों तक जरू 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 भेजे, मैंने गुरू बना है, मेरे गुरू है, रुदर रुप और हमारे जो मंदिर देखरेक जो कर रहे हैं, वह मेनेजर का हम फोन पे नंबर दे देंगे, आप उनके नंबर पे डाल देजेगा, मेरे वाट्सप पे आप नामोगरा दे देजेगा, हम मेनेजर को सिस्टम से समझा देंगे, कब किसका पूजन करना, एक दिन, दिन भर पूर पूजन चार मंदिर का, जैसे गनेजर्जी को लिम्वण का भोग लगे, संत करे सेवा, लिम्भु गनेज़जी को लगाया जाएँगा, सिबलिंग में लिम्भु दिया जाएगा और सोग्रा म करपूर, डाल दिया जाएगा, सिबलिंग के उपः, करपूर गोरं, और तीन बार ताली बजाके उठे जाईएगा घंटा घंटा जरूरत नहीं है पूजन में बेठने का आज से पहले आपने जिनसे भी गुरू दिख्या लिया है अगर नो मेना में आपका मंत्र गर्शीद नहीं हुआ है तो भाग गुरू को पहले त्यागी कोई भी धर्म में सद्धा भक्ती नहीं है उपुबास ब्रत नहीं है और चातुरुमास तो ही ये लोगों को फास दिया गया है ये फासने का काम है ये चातुरुमास चोला पचोला अठाई अठाई और अभी तो हम सुन रहे हैं कि सिल ब्रत भी करवा देते हैं कहीं धर्म में सिल ब्रत कारत होता पती-पत्नी अलग-अलग सोराथ को ये इतने पाखंडी हो गए हैं हराम के खोर इन सबसे बचे यह वीडियो को जनजन तक जरूर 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 बेज़े उपवास ब्रत गलती से भी मत किजिए जो भी व्यक्ति धर्म के नाम से आत्मा के नाम से उपवास और ग्रत करता उसका मंत्र जीवन भर सिद्ध नहीं होगा हम महाकारे सर नर्मेदे सर शिवी लिंक के सम्मुक बोल रहे हैं मेरे गुरुजी हरुदिर प्रकासी भी सुना देगा